तो हेलो गाइस कैसे हैं आप लोग मैं आपको बताने वाला हूँ आज एसी एप्लिकेशन के बारे में जिसमें आप केलकुलेटर में भी आपकी एप्लिकेशनों को हाइट कर सकते हैं किसी को भी आराम से बेवकूफ बना सकते हैं तो डायरेक्ट बात करते हैं सबसे पहले होने के बाद यहां पर सर्च कीजिए एप हाइडर लाइट को सर्च कर लीजिए सर्च करने के बाद यह वाली एप्लिकेशन है 6.7 MB की इसको आप यहां से इंस्टॉल कर लीजिए इसमां आपको पुरीष एप्लिकेशन की सेटिंग बताऊंगा मैं तो गाइस यह एप्लिकेशन इस्टॉल हो गई है तो इसको डायरेक्टी यही से ओपन कर लेते हैं आपन open करने के बाद कुछ ऐसा interface सामने आएगा आपके आने के बाद यहाँ पे add app पे क्लिक कर लिजे add app पे क्लिक करने के बाद जैसे मुझे facebook और केरम को hide करना है तो import apps पे क्लिक कर लेते हैं अब यह hide हो चुके हैं और यहाँ पे setting देख पा रहे हैं आप setting के बराबर lock का option है इस lock पे क्लिक कर लिजे lock पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा interface आएगा इसके बाद यह नीचे लिखावा setup pin now इस पे क्लिक कर लिजे setup pin now पे क्लिक करने के बाद एक आप 6 digit का lock रख दीजे यह जैसे मैं रखता हूँ 1 2 3 4 5 6 और इसको confirm कर दीजे confirm करने के बाद वापस अपने home screen पाया जाईए home screen पायने के बाद अब यह आपका जो application थी यह calculator में बदल चुकी है अब आप सो कोई पेचान भी ने सके है कि calculator में आपने application है कैसे height कर रखी है और आप easily इसमे height कर सकते हैं किसी को पता भी ने चलेगा तो इसको वापस open कर लीजे open करने के बाद बिल्कुल calculator का interface खुलेगा जैसे हैं मैं 2 पिलस 2 करके divide करूँ तो बिल्कुल same calculator है guys दो फायद बड़ा सकते हैं से calculator पर चला सकते हैं और एब हाइट भी कर सकते हैं लेकिन मुझे अपना log खोलना है तो यह अपना password डाद लीजे 123456 जैसे डारूँगा यह application open हो गई application को वापस जैसा आपको बाहरे निकालना है तो इस पे click कर दिए यह डिलीट पे लियाए और इसको ok कर दिए ऐसे ही इसको भी करिए डिलीट पे करिए और इसको ok कर दिए और भारे आज़ेए बाहरे आने के बाद आपको calculator दिखेगा और आपकी application मी भारे आ गई आपको download भ कर दो कर दो